नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कोरोना के खिलाफ अब कवच बनेगा टीका। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि मास्क नहीं लगाने पर अब लग रहा है सबसे बड़ा फाइन। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि सोनिया गांधी ने मोदी सरकार की कोरोना वैक्सीन पर उठाए हैं सवाल। इसके साथ साथ ऐसी ही बहुत सारी बड़ी खबरें हैं जिसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। अगर आप व्हाट्सअप या फिर फेसबुक चलाते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करके और लोगों के साथ भी शेयर करिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए बात करते हैं सीधे पहली बड़ी खबर से। कोरोना के खिलाफ कवच बनेगा टीका, यूपी बिहार सहित इन राज्यों में मुफ्त में लगेगी कोरोना वायरस की वैक्सीन। जी हां, देश भर में एक मई से अठारह साल से ऊपर के लोगों के लिए टीकाकरण को खोल दिया जाएगा। केंद्र सरकार के इस फैसले के बाद कई राज्यों ने अपने यहाँ सभी को मुफ्त में टीका देने का ऐलान किया है। केंद्र के फैसले के बाद सबसे पहले उत्तर प्रदेश ने इसका ऐलान कर दिया है कि राज्यों के लोगों को मुफ्त में अब टीका लगाया जाएगा। यूपी के साथ साथ केरल, मध्य प्रदेश, बिहार, असम और छत्तीसगढ़ ने भी लोगों को फ्री में टीका देने का बयान दे दिया है। तो साफ है, उम्मीद करते हैं कि जो बाकी बचे राज्य हैं वो भी कोरोना वायरस का टीका लोगों को बिल्कुल फ्री में ही दें। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो मद्रास हाईकोर्ट ने कहा, दुर्घटनाएं रोकने के लिए दोपहिया वाहन में भी लगेंगे स्पीड गवर्नर। दोस्तों, मद्रास हाईकोर्ट ने बुधवार को राज्य और केंद्र सरकारों को सुझाव दिया है कि सड़क दुर्घटनाएं रोकने के लिए दोपहिया वाहनों में स्पीड गवर्नर लगाए जाएं। इसके लिए सरकार ऑटोमोबाइल कंपनियों को दोपहिया वाहनों के उत्पादन के दौरान ही उनमें गति को नियंत्रित करने वाला यह उपकरण लगाने का निर्देश दे सकती है। मामले की अगली सुनवाई अब दो अगस्त को होने वाली है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो ऑक्सीजन की किल्लत से जूझ रहे हैं लोग, गैस कंपनी के बाहर लगी हैं लंबी लाइनें। जी हां, आपको बता दें कि इन दिनों हॉस्पिटल में कुछ भी अच्छा चल नहीं रहा है। दोस्तों, कोरोना संक्रमित मरीजों की ऑक्सीजन के कमी के चलते जाने जा रही हैं और राजधानी लखनऊ में हाहाकार मचा हुआ है। एक ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए लोगों को घंटों घंटों इंतजार करना पड़ रहा है और इसी वजह से लोग अब ऑक्सीजन की कंपनियों के बाहर लंबी लाइन लगा रहे हैं और वो पूरी तरह से प्रयास कर रहे हैं कि कैसे भी करके उनको ऑक्सीजन मिल जाए। लेकिन जो ऑक्सीजन हमें फ्री में मिलना चाहिए उस ऑक्सीजन की आज। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो मास्क ना लगाने पर लग रहा है इतना जुर्माना कि आप भी सुन करके दहल जाएंगे और अब तक कई लोगों के तो चालान काटे गए हैं, आपको विश्वास भी नहीं होगा। जी हां, आपको बता दें कि मास्क ना लगाने पर अब तक सत्तावन हजार सात सौ तिरपन लोगों के दो हज़ार इक्कीस में चालान काटे जा चुके हैं और अब तक सतहत्तर हजार से ज़्यादा कंटेनमेंट जोन भी घोषित किए जा चुके हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना वायरस से अगर हमारा कोई बचाव कर सकता है तो वो मास्क ही है, लेकिन बावजूद इसके बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मास्क नहीं लगाते हैं और इसी वजह से लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हर किसी को मास्क लगाना ही चाहिए और इसी वजह से भारी भरकम चालान भी कट रहा है।
चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो जी हां, आपको बता दें कि आज राजस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में महामुकाबला खेला जा रहा है। और आपको बता दें कि वानखेड़े की जिस पिच पर यह मैच हो रहा है वहां पर अच्छे खासे रन बनते हैं, लेकिन राजस्थान रॉयल्स अभी तक सिर्फ 170 रनों पर पहुंच पाई है और उसके 9 विकेट गिर चुके हैं, जबकि अभी 4 गेंदें बाकी हैं। और ऐसा लग नहीं रहा है कि आज राजस्थान रॉयल्स इस मैच में जीत पाएगी। निश्चित तौर पर राजस्थान के गेंदबाजों को बहुत मशक्कत करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ऐसी पिच है जहां पर 200 प्लस का भी टारगेट चेस किया जा सकता है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो सोनिया गांधी ने मोदी सरकार की कोरोना वैक्सीन नीति पर उठाए सवाल, पत्र लिख करके कहा 18 प्लस लोगों को फ्री में लगाएं टीका। दोस्तों, मोदी सरकार की कोरोना वैक्सीन रणनीति पर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने सवाल उठाया है। सोनिया गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी लिखी है। सोनिया गांधी ने चिट्ठी में लिखा है कि जितने भी देश के युवा हैं जिनकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है, उन सभी को जो कोरोना वायरस की वैक्सीन इन दिनों लगाई जा रही है वो वैक्सीन पूरी तरह से फ्री में लगाई जानी चाहिए और ये लोगों का हक है। उनका कहना है कि अगर लोगों को ये वैक्सीन पैसे देकर के लगवाई जाएगी तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाएंगे ही नहीं। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो जी हाँ, पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के आए इतने मामले कि टूट गए पूरी दुनिया के सभी रिकॉर्ड। जी हाँ, आपको बता दें कि भारत में कोरोना वायरस की दूसरी लहर से हालात बेकाबू और खतरनाक होते जा रहे हैं। दोस्तों, आंकड़ों की बात करें तो देश में बीते 24 घंटे में 3 लाख से भी ज़्यादा नए मामले सामने आए हैं और आपको जान आपके पांव तले से जमीन खिसक जाएगी। इतने बड़ी संख्या में पिछले 24 घंटे में लोगों की जान गई है। बता दें कि 2100 लोगों ने, जी हाँ 2100 लोगों ने कोरोना वायरस से सिर्फ और सिर्फ पिछले 24 घंटे में दम तोड़ दिया है। तो देखने को मिल रहा है कि किस तेजी से कोरोना वायरस हमारे देश में हाहाकार मचा रहा है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो व्हाट्सएप फेसबुक को लेकर के सबसे बड़ी खबर है। जी हाँ, इस खबर को बहुत ध्यान से आप सभी सुनिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि आज ही व्हाट्सएप और फेसबुक को लेकर के एक ऐसा फैसला हाई कोर्ट से हुआ है जो कि आप सभी के लिए जानना जरूरी है। प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर के व्हाट्सएप और फेसबुक को दिल्ली हाई कोर्ट से निराशा हाथ लगी है। उच्च न्यायालय ने गुरुवार को competition commission of India CCI की आदेश को चुनौती दे रही याचिका को खारिज कर दिया। सीसीआई ने कंपनी की प्राइवेसी पॉलिसी की जाँच के आदेश दिए थे। वहीं अदालत ने जांच को रोकने के संबंध में किसी भी तरह का आदेश जारी करने से इनकार कर दिया है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो जी हां, आपको बता दें sushant Singh Rajput केस में अब तक की सबसे बड़ी खबर है। दोस्तों, आपको बता दें कि खबर यह है कि बहुत जल्द आप सभी देखेंगे कि Rhea चक्रवर्ती के घर पर सीबीआई या फिर एनसीबी की एक बार फिर से बहुत जल्द रेड पड़ सकती है। जी हां, आप सभी ने देखा होगा कि अभी भी Rhea चक्रवर्ती जो है वो शक के घेरे में है और ऐसे में आपको बता दें कि सीबीआई और एनसीबी अभी भी Rhea चक्रवर्ती को इतना आसानी से छोड़ने वाली है नहीं और बहुत जल्द एक बार फिर से इनके घर पर छानबीन हो सकती है और इससे Rhea चक्रवर्ती की परेशानी बढ़ सकती है। तो क्या आप चाहते हैं कि Rhea चक्रवर्ती के घर पर एक बार फिर से जांच हो? जरूर कमेंट करके बताना। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो जी हां, वायदा बाजार में सस्ता हुआ सोना, चांदी की कीमत भी घट गई। दोस्तों, सोने एवं चांदी के वायदा दाम में गुरुवार को गिरावट देखने को मिली। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पर सुबह ग्यारह बजकर के सोलह मिनट पर फाइनली सोने के दाम में दो सौ अड़तालीस रुपए की गिरावट देखने को मिली है, जिसके बाद अब सोना सैंतालीस हजार नौ सौ अस्सी रुपए प्रति दस ग्राम पर पहुंच गया है। बात करें अगर हम चांदी की तो जी हां, चांदी में भी बड़ी गिरावट देखने को मिली है, जिसके बाद चांदी उनहत्तर हजार नौ सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। चलिए अब हम चलते हैं सीधे इसी के साथ एक और बड़ी खबर की तरफ। तो पुलिसकर्मियों से बदतमीजी करने वाले कपल को नहीं मिली राहत, कोर्ट ने जमानत देने से कर दिया है साफ इनकार। दोस्तों अभी हाल ही में एक वीडियो सामने आई थी जिसमें एक कपल था जो कि पुलिस वालों से बहुत ज़्यादा बदतमीजी कर रहा था और वो पुलिस वालों की सुनने को भी राजी नहीं था। और ऐसे में आपको बता दें कि इनका जो मामला है वो कोर्ट तक पहुंच गया और इसके बाद अब कोर्ट ने इनकी जमानत याचिका को खारिज कर दिया है और इनको आने वाले दिनों में बहुत परेशानी होने वाली है और इनको ये समझ में आ जाएगा कि पुलिस वालों से बदतमीजी करने का किस तरह से सज़ा मिलती है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो जी हाँ, सबसे बड़ी खबर है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों आपको बता दें कि किसान आंदोलन में राकेश टिकैत जो हैं वो एक बार फिर से बड़ी घोषणा कर रहे हैं। हम किसानों को यहाँ से जाने के लिए नहीं कहेंगे, ऐसा कहना है राकेश टिकैत का। दोस्तों आपको बता दें कि राकेश टिकैत जो हैं वो लगातार किसानों के समर्थन में खड़े हैं और वो कह रहे हैं कि हम किसी भी तरह से ये नहीं कह सकते कि किसान यहाँ से चले जाएं जब तक कि भारत सरकार ये तीनों काले कृषि कानून वापस नहीं ले लेती। और इसके साथ साथ वो चाहते हैं कि किसानों को कोरोना वायरस की वैक्सीन वहीं पर ही लगे जहां पर किसान बॉर्डर पर बैठे हुए हैं। तो साफ है कि किसानों को बहुत जल्द वहीं पर ही कोरोना वायरस की वैक्सीन लगी, क्योंकि हरियाणा सरकार में इसको लेकर के मंथन भी चल रहा है। बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो बहुत बड़ी खबर निकलकर आ रही है। जलवायु शिखर सम्मेलन को करेंगे संबोधित प्रधानमंत्री मोदी, शी जिनपिंग भी होने वाले हैं शामिल। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जलवायु संकट विषय पर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन की पहल पर 23-24 अप्रैल को आयोजित होने वाले दो दिवसीय शिखर सम्मेलन को पहले दिन संबोधित करेंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति ने नरेंद्र मोदी, रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और इनके साथ ही दुनिया के 40 देशों के नेताओं को यहां पर शामिल किया जाएगा। और ये हमारे देश के लिए गर्व की बात है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी इसको पूरी तरह से लोगों के सामने संबोधित करेंगे, जिससे कि रियल में हमारे देश की जो मान सम्मान है वो और भी ज़्यादा ऊपर उठ जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी खबरें अच्छी लगी होंगी। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ भी शेयर करना और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।